अलो फ्रेंट्स नमस्कार साथियों आज ग्राम बिकास अत्कारी जिसे वीडियो को हिते हैं मेंस एक्जाम का रजेल्ट आज जारी कर दिया है गुंतीज जुलाई दो हजजार बाईस कितने स्टूडेंटों को पात्र किया है तो इसमें दो गुना कि क्या निका लिये पायेगी यहां दोगों लोगों को क्या किया गया है पास किया है इस में कुल पत्रे 5,306 में अब इनके आप दोगने कर लो तो पांदूना का दस और तीन दूनी के छे मतलब दस हजार साथ सो के सम्थिंग इस्टुडेंटों को क्या किया गया है पास किया है अब यहां सबसे मेरे बात है कि कटो दोगने की कितनी गई यह चीज मैं आपको बता देता हूँ आप रॉल नमर अपना सर्च कर लेना यह चीज मैं आपको बता देता हूँ आपको अपने रॉल नमबर जास लेने हैं ये सब ही के रॉल नमबर दे रखे हैं दोस्तों अपने रॉल नमबर सर्च कर लेना और अब आती है अपने पहली Non-TSP Non-TSP एरिया की कट-off कितनी गई है, जनर्नल की कितनी है OBC की कितनी है, EWS की कितनी है MBC की कितनी है SC की कितनी है HT की कितनी है ये चीज में आपको अब discuss कर देता साथियों ये अपना page खुल चुका है कि journal की कितनी है आप देख सकते हो यहाँ साथियों journal की cut-off जो गई है journal, mail की जो cut-off गई है 125.345 125.345 mail की cut-off यहाँ पर रही है जबकि female की cut-off की बात की जाए किसकी? female की cut-off की बात की जाए तो 113 कितनी? 113.12 ये रही है जबकि WD एक divorce और विद्वा इनकी बात की जाए तो 53.43 और 91 ये इनकी cut-off रही है जबकि EWS की बात की जाए EWS की हाँ बात की जाए EWS तो जर्णल की गई है 118 female की गई है 106 SC की बात की जाए तो SC में जर्णल की गई है 102 और फिमेल की गई है 180 मेल और फिमेल 102 और फिमेल की 85 आगे बात होती है ST की ST की cut-off यहाँ जर्णल की 99.80 और फिमेल की गई है 89.39 अब आती है बात OBC की OBC की और MBC की आपको पता है कि OBC की cut-off जर्णल के संथिंग रहती है जर्णल की जर्णल की कट-off जाती है जर्णल की 125 गई थी तो यहाँ OBC की 124.54 गई है अब आप अंदाज लगा लो कि जो OBC को 21 पृतिसत जो आरक्षन दे रखा है क्या यह आरक्षन OBC को पूरा आरक्षन के लिए फायदा मिल रहा है क्या नहीं मेरे दोस्तो OBC वालो अभी तुम जाग जाओ क्योंकि जो OBC का जो आरक्षन है उसमें से 12,5% 12,5% आरक्षन होलिजिंटल छित्र वाले जो आर्मी के जो तो उसमें आप जोन हो सकते हो और जा भी सकते हो और OBC के कोछ हमारे भाई हैं वो अपने OBC के प्रतिल लगे हुए हैं तो OBC की जो कटोप जाती है यह संथिंग जर्डनल के इर्दगेद में रहती है जितनी जर्डनल की रहती है उतनी ही क्या रहती है OBC की कटोप रहती है अब यहां मेल की 124.54 और फीमेल की 109.06 अब यहां पर बात करते हैं MBC की कितना अंतर आ जाता है जर्डनल में OBC और MBC में MBC की बात करते हैं मेल की 113 और फीमेल की 91 अब आज अंदाजा लगा लो तो 11 नंबर का अंतर आता है किसमें OBC और MBC में OBC और MBC में 11 नंबर का अंतर आ रहा है और जब की HD की बात की जाए किसकी HD की यहां की बात की जाए तो HD की मात्र कितनी गई है 99 गई है 99 गई है मतलब कितना अंतर आ गया 25 का अंतर आ गया है अब तुम अंदाज लगा OVC वालो की कटो आपकी खाँ जा रही है कितने आसमा चूँ रही है EWS की बात की जाए तो EWS की यहां मात्र 108 रह गई है EWS से भी जादा है 6 नंबर EWS से भी जादा है किसकी? OVC की EWS से भी जादा है और अगर बात की जाए कि SC की 102 गई है तो SC से भी कितने जादा है? SC से भी 22 जादा है SC से 22 जादा है ST से कितने जादा है? 25 जादा है MB से कितने जादा है? 11 जादा है और EWS से कितने जादा है? वो 6 जादा है EWS से अब तुम लगा लो कितना पढ़ोगे? कितनी मेनित करनी पड़ेगे इंसे ज़्यादा तो OBC को बैसे दे रखा 21% आरक्षन लेकिन 20% आरक्षन क्या आपको पूरा लाब मिल रहा 20% में नहीं मिल रहा नहीं मिल रहा मेरे दोस्तों इसलिए आप अभी भी जाक सकते हो इसमें से जो OBC का आरक्षन है ना तो प्रवाब EW से पड़ेगा ना MBC पर प्रवाब पड़ेगा ना ST पर ना SC कोई C category पर प्रवाब नहीं पड़ेगा और ना ही General पर प्रवाब पड़ेगा इसमें से OBC वाले सिर्फ क्या कर रहे है OBC वाले जो मुद्दा उठा रहे है किस को उठा रहे है ओनली फोर जो 21% जो आरक्षन दे रखा है 21% जो OBC का आरक्षन दे रखा है बस उसी पर चर्चा कर रहे हैं ये लोग क्योंकि इसमें से जो 12.5% है 12.5% है इसमें से ये जो आर्मी बारे हैं और ही जिनदल चेत्र के ये इसमें से क्या उठा रहे हैं लाव उठा रहे है तो ये 21% है ये कह रहे है कि जो हमार 20% है वो हमें पूरा दे 21% दे OBC वालों के हैं कि जो 20% आप दे रखा है वो हमें पूरा दे जैसे SC के लिए 16% दे रका है ST के लिए 12% दे रखा है ऐसे ही जैसे EWS है 10% दे रखा है तो इनके लिए जैसे पूरा परसंट दे रखा है ऐसे ही OBC वालों के लिए जो 21% है उनके लिए 20% पूरा है होना चाहिए साफ होना चाहिए साफ सोतरा के लिए आपको 20% हमने OVC को आरक्षन दे दिया गया है तो इसलिए अगर OVC को 21% आरक्षन यहाँ पर मिल जाता तो यहाँ भी कटॉप कितनी रहती जैसे EWS की 108 है तो मैं मानता हूँ कि OVC की भी 108 रहती और के तो आप नीचे लिया और 115 पे रहती इतना अंतरा जाता क्योंकि जब MBC की जब इतनी जा सकती है MBC की 113 रह सकती है तो OVC की 124 को रह सकती है यह ज़्यादा क्यों जा रही है यह ज़्यादा इसलिए जा रही है अंतर ज़्यादा नहीं आता है OVC, MBC, SC, ST क्योंकि सब पढ़ते हैं आज के योग में, सब पढ़ते हैं, चबले वो OBC का हो, SC का हो, ST का हो, MBC का हो, EWS का हो, जर्णल को, सब काश्ट के पढ़ते हैं, सब कैटेगरी के लोग पढ़ते हैं, सब महिनद करते हैं, लेकिन यहाँ OBC वाले जो मुद्दा उठा रहे हैं, वो अपना मुद्दा गलत नहीं उठा रहे हैं वो अपना मुद्दा सही उठा रहे हैं लेकिन उनके लिए क्या है कि कोई साथ नहीं दे रहा है इन OBC वालों के लिए क्या नहीं दे रहा है कोई साथ नहीं दे रहा है अब यहां मंत्रियों को साथ देना चाहिए यहां बिधा इस चीज को भी OVC वाले देखें, ये इस चीज को भी OVC वाले देखें, OBC वाले ध्यान दे इस चीज़ पर क्योंकि जब हमारा selection नहीं हो रहा है OBC वालों का selection नहीं हो रहा है तो आप कितने पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे और वो सबहाँ एक बात हो रहा है OBC के सबसे ज़्यादा क्या student है candidate भी OBC के सबसे ज़्यादा है जैसे आंक्रा लगाएजा है अनपात के आदार पर कि जैसे SC के लिए 16% है तो SC की ज़्यादा है राइस्तान अगर ज़्यादा है 16% ही ज़्यादा है 16-17% की अबब में जैसे HD की बारे परसेंट की अबब में ही है 21% या OBC की ज़्यादा है कम से कम आगर चूता है 50 प्लस और के तो SC की बात करो अब तुम अंदादा लगाओ 21% आरक्चन पर कितनी परसेंट ज़्यादा है 50-30 प्लस में ये भी एक कमी है केंदर सरकार में OBC के लिए दे रखाया कितना 27-30 तो यहाँ भी कितना होना चाहिए सब भेरे गुंगे बने वेटे हुए हैं कि मैं क्यों अवाज उठाऊँ अगला उठा लेगा ये कंडिशन हो रखी है कि मैं अवाज क्यों उठाऊँ जब कि अगर OBC के बिदायकों की बात किया OBC बिदायक क्या परसनल बिदायक जग है बताओ अन्ता जवाब जब 67 बिदायक जग है फिर भी अपना जो OBC जो मेंटर है फिर भी ये नहीं रस पारा फिर भी OBC का ये cmdC कर ला है फिर भी ये नहीं सिलिझ पारा ये क्यों नीं रस पारा इसमेदे भी प्रो Bak Pr проблема है तो इसलिए इस चीज़ को यहां क्या है कि OBC के लिए 21 पर्षन जो आरक्षन दे रखा है इसे आम के लिए